नमस्कार, आप देख रहे हैं SAMRIDHI NEWS CHANNEL, मैं हूं अशोक तिवारी। इस वक्त अभी हम बड़हरा प्रखंड के Ekauna panchayat में हैं और हम आपको बताना चाहेंगे कि Ekauna panchayat की यदि बात करें तो Ekauna panchayat काफ़ी ही सुदृढ़ पंचायत है, अच्छे लोग रहते हैं, संपन्न लोग रहते हैं। इस वक्त चुनावी अ, समर है और मैं आपको बता दूं कि पंचायती चुनाव में तमाम प्रत्याशी अ, अपने लोगों को अपने साथ अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं और अपने अपने मुद्दों को लेकर चुनाव मैदान में हैं। हमारे बीच Ekauna panchayat की मुखिया प्रत्याशी के रूप में Priya Singh है। आइए Priya Singh से जानते हैं ये चुनाव क्यों लड़ रही है और इनका मुद्दा क्या है। स्वागत है।
नमस्ते।
आ, सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा कि तमाम दर्शक आपको देख रहे हैं, आपकी पंचायत के तमाम लोग आपको देख रहे हैं। आ, कैसे मन में ख्याल आया कि मुझे चुनाव लड़ना चाहिए?
मतलब हम महिला हैं और महिला का दर्द समझते हैं। हमने पूरे घर घर जाकर देखा कि यहाँ के बहुत गांव की महिला को बहुत कष्ट है, बहुत रहने का नली गली मतलब उन लोग को घर में भी रहने को बहुत दिक्कत है। इसीलिए मतलब हम महिला को समझ सकते हैं, इसीलिए हम चुनाव लड़ना चाहते हैं।
अच्छा प्रिया जी, यदि बात करें चूँकि चुनावी मैदान में है और ज़बरदस्त तरीके से लड़ाई है आपकी बार, और ख़ासतौर बात करें Ekauna panchayat की तो Ekauna panchayat अ, शुरू से ही काफ़ी सुदृढ़ पंचायत रहा है, अच्छे लोग हैं। आपका मुद्दा क्या है, कैसे आपको लगता है कि हमारा मुद्दा सब लोगों पे भारी होगा, क्या बताना चाहेंगी, मुद्दा क्या है, किस मुद्दे को लेकर चुनाव मैदान में है?
मेरा मुद्दा है पहले शिक्षा, जैसे मतलब Ekauna के मेरे गांव के लोग ऐसे मतलब सब कोई शिक्षा के हैं, सब लोग पढ़े लिखे हैं, लेकिन मेरा मुद्दा है शिक्षा, स्वास्थ्य केंद्र सबसे पहले यही, महिलाओं को मतलब दिक्कत ना हो, बाहर ना जाने को पड़े, स्वास्थ्य केंद्र, शिक्षा, मतलब यही सब।
हम्म, हम्म,
जी। डिजिटल मतलब जैसा शहर जैसा बनाना चाहते हैं अपने गांव को, मतलब मेरे गांव में विकास हो, पहले जैसा नहीं रहे, महिलाओं को लड़कियों को मतलब दिक्कत ना हो, बाहर ना जाने को पड़े, यही गांव में अपने।
जी, हम्म। यानी कि आप चाह रहे हैं कि यहाँ की जो लड़की है, महिलाएं हैं, वो भी कुछ ना कुछ, चूँकि पंचायत डिजिटल होगा तो लोग को भी कहीं ना कहीं से रोजगार मिलेगा।
हाँ मतलब हाँ रोजगार मिले, यहीं पढ़े लिखे, मतलब वही डिजिटल जैसा शहर जैसा बनवाना चाहते हैं, स्वच्छ स्वच्छ जैसा बनाना चाहते हैं अपने गांव को, विकास करना चाहते हैं।
हम्म, हम्म, विकास करना चाहते हैं, कुछ हट के आप विकास करें।
जी। जी, कुछ हट कर मतलब अलग जैसा बनाए, मतलब कुछ और अलग गांव जैसा अपने गांव को बनाना चाहते हैं, विकास करना चाहते हैं।
बहुत सुंदर। आप देख रहे हैं हमारी बात हो रही है Priya Singh है और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अ, Priya Singh पढ़ी लिखी महिला है और अ, ज़बरदस्त तरीके से चुनावी मैदान में है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि विकास सिंह की पत्नी है और विकास सिंह पिछले बार चुनावी मैदान में थे। क्या कहना चाहेंगे, पिछली बार आपके पति भी चुनावी मैदान में थे, कैसा रहा?
हाँ, मेरे पति पहले थे विकास सिंह, प्रत्याशी पहले के हो चुके थे, लेकिन चौंसठ वोट से खुद के गलती से हार गए। जनता की कोई गलती उन पिछले बार भी बहुत अच्छे तरीके से चुनाव लड़े थे, पूरा गांव में पूरा बेजोड़ था कि मतलब विकास सिंह जीत जाए, लेकिन खुद खुद के गलती से चौंसठ वोट वोट से हार गए। लेकिन इस बार नहीं, इस बार पूरा गांव भी हम लोग के साथ है, लग गया है पूरे तरीके से अच्छा से, क्योंकि हम महिला है, साथ सोचते हैं लोग कि महिला को जिताना है।
मैंने क्या लगता है कि अ, अब की बार यहाँ Ekauna panchayat की जनता अ, विकास सिंह की पत्नी Priya Singh को मुखिया बनाएगी?
हाँ एकदम, क्यों नहीं, सब महिला मतलब हम घर घर जाकर देखें ना तो मतलब उन लोग को भी सोच है कि अब की बार बदलना है, अब की बार गांव का विकास करना है, इसीलिए महिला को जिताना चाहती है कि मतलब उन लोग का कष्ट दूर हो, बहुत मतलब मेरे गाँव के महिला को बहुत कष्ट है सब चीज़ का।
हम्म,
पहले सबसे पहले तो रोड पर मतलब अपने घर के आगे भी खड़ी नहीं हो सकती है लोग, ऐसा रास्ता है, एक वाहन भी खड़ी नहीं हो सकता है, ऐसा है। बहुत दिक्कत है मतलब लड़कियों को भी बहुत दिक्कत है सब चीज़ का।
तो एक ज़बरदस्त मुद्दे के साथ Priya Singh चुनाव मैदान में है और मैं आपको बताना चाहूँगा कि Priya Singh एक महिला है और पढ़ी लिखी महिला है और इनको विश्वास है कि अब की बार यहाँ की आम आम जनता हमें मुखिया बनाएगी। चूँकि पिछली बार इनके पति विकास सिंह प्रत्याशी थे, कुछ मतों से अंतर रह गया था और ये चुनाव नहीं जीत पाए थे, लेकिन इनको अभी अभी अटूट विश्वास है। चूँकि जब दो लोग साथ में अटूट विश्वास के साथ चलते हैं तो कहीं ना कहीं एक ज़बरदस्त जीत मिल भी जाती है। तो इस तरह की कल्पना की जा सकती है। चूँकि विकास सिंह तो हैं ही एक अच्छे कुशल नेतृत्वकर्ता के रूप में, इनकी पत्नी Priya Singh जिस तरह आप देख रहे हैं एक होनहार, कर्मठ और ईमानदार छवि की दिख रही है, पढ़ी लिखी दिख रही है और ऐसा लग रहा है कि यदि इनके जैसे मुखिया Ekauna panchayat में हो तो निश्चित तौर से इस पंचायत का विकास हो सकता है। इन्होंने अपने मुद्दे को भी सामने रखा। चुनाव में चूँकि चुनाव की सरगर्मी कही जा सकती है और चुनाव के प्रवाह में लगातार दूसरे प्रत्याशी के बारे में दोषारोपण किए जा रहे हैं, आप कुछ नहीं बोल रही हैं।
ऐसा क्या करना है, हम प्रत्याशी के बारे में तो कुछ नहीं कर, सब प्रत्याशी है मेरे जैसे ही है, लेकिन हम महिला है, हमें कुछ हट कर अलग हट कर करना है गांव का विकास। हम उन लोग के बारे में कुछ नहीं सकते, ये सबको ही है। बहुत सारे प्रत्याशी हैं लेकिन हम कुछ नहीं ना कह सकते हैं। हम अलग हट कर करना चाहते हैं, महिलाओं को दिक्कत ना हो, हम इसीलिए है, महिला है, महिला का दुख समझते हैं, हमें महिला को दुख कष्ट दूर करना है लड़कियों।
पूरा मुखिया बनने की तैयारी में है Priya Singh. आप देख सकते हैं, मुझे किसी की बुराई नहीं करनी है, किसी की चुगली नहीं करनी है, जो जैसा है वो जाने। यहाँ की जनता मुझे जानती है और मुझे अपने मुद्दे पे फोकस करना है। ऐसा मिशन इनका इस लक्ष्य के साथ चुनाव मैदान में है कि मैं किसी के गिला शिकवा किए बगैर अपने मुद्दे को सामने रखकर चुनाव जीतूंगी। इस तरह का अटूट विश्वास इनके अंदर जन्म लिया है। आप मैं, आपको मैं बता देना चाहता हूं कि तमाम महिलाओं का सपोर्ट इनके साथ है और सबसे बड़ी चीज़ है कि एक महिला महिला के दर्द को समझ सकती है। जिस तरह इन्होंने बताया कि महिलाओं की जिस तरह की परेशानियाँ हैं, तमाम परेशानियों को हमने समझा है और महिलाओं की इच्छा जाहिर हुई तो मैं चुनावी मैदान में आई। तो इस तरह तमाम मुद्दों को लेके ये चुनाव मैदान में है और इनका लक्ष्य और इनका मुद्दा जैसे आपने देखा इनका है कि शिक्षा पर फोकस करना, और शिक्षा जरूरी भी है। शिक्षा इसलिए ज़रूरी है कि देखिए आपके पास पैसा हो और शिक्षा का अभाव हो तो गलत रास्ते पे वो पैसे जाते हैं, लेकिन शिक्षा होता है तो वही शिक्षा सार्थक वे में आपके पैसे को ले जाता है। स्वास्थ्य केंद्र भी बहुत ज़रूरी है। और बात करें डिजिटल पंचायत की तो डिजिटल पंचायत तो होना स्वाभाविक है। तो निश्चित तौर से इनका तमाम मुद्दे डिजिटल पे है। आदर्श पंचायत बनाना है और इस पंचायत को शहर जैसा बनाना है, ऐसा इनका ड्रीम्स है। तो लगातार फोकस कर रही है उस मुद्दे पे और लोगों से मिलजुल रही है, लोगों का आशीर्वाद प्राप्त कर रही है। हम आपको बताना चाहेंगे कि 8 दिसंबर को मतदान है इस बड़हरा प्रखंड में और तमाम प्रत्याशी चुनावी मुद्दे को लेकर चुनावी मैदान में है। जबरदस्त तैयारियों के साथ Priya Singh भी चुनावी मैदान में है और जो एजेंडा है, जो विश्वास इनके अंदर दृढ़ संकल्प दिख रहा है, कहीं ना कहीं और प्रत्याशियों के लिए घातक हो सकता है, चूँकि इनका संकल्प और इनका जो मुद्दा है अपने आप में काफ़ी मजबूत है।
जानना चाहेंगे प्रिया जी, चूँकि तमाम लोग आपको देख रहे हैं, इस वक्त आप अपने दर्शकों से या जो भी आपके पंचायत के लोग हैं उन लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे?
अब क्या कहना है तो अब जनता समझेगी। बस मेरा यही विनती है, हम आग्रह कर रही हूँ कि मतलब हमको भारी से भारी मतों से विजयी प्राप्त करें और महिला का दुख कष्ट दूर करे। अगर हमको समझे, सब कोई देख रहे हैं, हम यही कहना चाहते हैं कि मैं हमको मतलब विजयी प्राप्त करें भारी से भारी मतों से, क्योंकि महिला का, लड़कियों का, सभी जनता को कष्ट दूर होके, मतलब यही।
चलिए, अपने अपने लिए अपने लिए वोट मांग रही हैं और
हाँ, भगवान की भी जनता सबको ही है, सब जनता मेरे लिए है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
हम जा जा कर क्योंकि देखे हैं, सभी महिला भी देख रही होंगी, इसीलिए हम बोल रहे हैं हमको भारी से भारी विजय से प्राप्त करें।
बिल्कुल, बहुत सुंदर। भगवान रूपी जनता से इनका अपील है कि हमें आप जिताएं ताकि महिलाओं की जो भी परेशानियां हैं उसका समाधान कर सके, चूँकि एक महिला ही महिला के दर्द को समझ सकती है। इस तरह तमाम तमाम लोगों को तमाम लोगों की परेशानियों को देखते हुए इन्होंने जो एम्बिशन बनाया है, जो लक्ष्य बनाया है, कहीं ना कहीं वो लक्ष्य ये बता रहा है कि इनकी सोच काफ़ी अच्छी है और एक विश्वास के साथ चुनाव मैदान में है। तो ज़बरदस्त तैयारी के साथ Priya Singh और विकास सिंह, विकास सिंह पहले भी चुनाव लड़ चुके हैं और जहां तक यदि मैं विकास सिंह की बात करूं तो विकास सिंह एक सामाजिक गतिविधियों पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। हर जाति धर्म के लोगों से इनका जिस तरह का जुड़ाव रहता है और सबसे बड़ी क्वालिटी उनमें उनके अंदर है कि कोई नया चेहरा भी आता है तो उसको अपने तरफ अट्रैक्ट करने की क्षमता रखते हैं, यानी कि हर कोई इनसे मिलने की कोशिश करता है। मिलनसार व्यक्ति है जो एक बार मिल गया वो इनका हो गया, तो एक अदा है। तो निश्चित तौर से पंचायत के लोग इनसे अट्रैक्ट होते हैं। चुनाव मैदान में अपनी पत्नी का सपोर्ट कर रहे हैं और Priya Singh का जिस तरह का एजेंडा है, जिस तरह का मुद्दा है और जिस विश्वास के साथ प्रिया मैदान में है, चुनाव मैदान में है, हमें लगता है कि महिलाओं का भी सपोर्ट मिलेगा और पंचायत ये Ekauna panchayat की जनता इनको जरूर स्नेह देगी। बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह Ekauna panchayat की तमाम खबरों को देखते रहिए और बड़हरा प्रखंड के तमाम खबरों को देखते रहिए हमारे SAMRIDHI NEWS CHANNEL पर। अशोक तिवारी, कैमरा पर्सन अमित के साथ। Thank you. करत करत अभ्यास कर जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात पे सिर पे पड़त निशान। जी मैं नमस्कार अशोक तिवारी और अभी इस वक्त Ekauna panchayat में हूँ और Ekauna panchayat में जनता का मिजाज मैं जानूंगा। हालांकि मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वक्त अभी Ekauna panchayat के Priya Singh के घर पे हैं और हम आपको बताना चाहेंगे कि Priya Singh प्रत्याशी है Ekauna panchayat की, मुखिया पद की प्रत्याशी है। इनके पति विकास सिंह पीछे भी पिछली बार भी चुनाव लड़ चुके थे और मैंने जो बोला करत करत अभ्यास कर जड़मति हो तो सुजान, रसरी आवत जात पे सिर पे पड़त निशान, इसका कहने का मतलब ये हुआ लगातार प्रयास करने के बावजूद एक ना एक दिन सफलता जरूर मिलती है। इस बार Priya Singh चुनावी मैदान में है, इनकी पत्नी है और इनको विश्वास है कि अब की हमारी पत्नी Priya Singh निश्चित तौर से Ekauna panchayat में जीत हासिल करके इनका भी नाम रोशन करेगी और पूरे पंचायत का नाम रोशन करेगी। इस वक्त कुछ लोग इनके समर्थक हैं, इनके दरवाजे पर मिल गए, इनके घर पे मिल गए, इनसे मिलने आए थे, इनसे सलाह मशवरा करने आए थे। आखिर क्यों इनके साथ रह रहे हैं, ऐसा विकास सिंह में क्या है, आइए इनसे जानते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
करण सिंह।
करण सिंह, कब से आप विकास जी को जानते हैं?
दस साल से।
दस साल से जानते हैं। दस साल से अभी तक आप इनसे जुड़े हुए हैं, क्यों जुड़े हैं?
हाँ दस साल ये इनकी छवि अच्छी है और हम लोग जभी भी कभी ज़रूरत पे ढूंढते हैं तो हमें खड़ा मिलते हैं ये।
क्या लगता है इनकी पत्नी Priya Singh अब की चुनाव मैदान में है, चुनाव जीत जाएगी?
तो हम लोग उनके साथ हैं।
हम्म सपोर्ट आप लोग कर रहे हैं।
अब सपोर्ट कर रहे हैं बिल्कुल।
आपका नाम क्या है?
कृष्णा कुमार सिंह।
आप क्या कहना चाहेंगे?
बहुत बढ़िया है जीत तो निश्चित है।
विकास सिंह अच्छा काम कर सकते हैं?
अब बहुत अच्छा।
हम्म आपका नाम क्या हुआ?
विक्की सिंह
विक्की बाबू, आप क्या कहना चाहेंगे? Priya Singh चुनावी मैदान में है जो विकास सिंह की पत्नी है, आप विकास सिंह से कितने दिनों से जुड़े हुए हैं?
बीस साल से।
बीस साल से। क्या लगता है बीस वर्षों के कार्यकाल में उनके अंदर ऐसा क्या आपने देखा कि अभी तक आप उनके साथ जुड़ा रखे हैं?
वो मतलब गरीबों के मसीहा हैं सभी के सुख दुख में शामिल होते हैं और हमारी जीत सुनिश्चित है। हम इनके समर्थक मतलब बीस सालों से हैं आज भी हैं और कल भी रहेंगे।
मैंने ऐसा आपको लग रहा है कि इनकी पत्नी Priya Singh यदि यहाँ चुनाव जीतती है, मुखिया बनती है, तो विकास सिंह एक कुशल नेतृत्वकर्ता के रूप में अपनी पत्नी का साथ देंगे और इस पंचायत को डिजिटल पंचायत बनाएंगे?
बिल्कुल विश्वास है।
विश्वास है। आपका नाम क्या है?
सिकंदर कुमार सिंह।
सिकंदर जी, आप क्या कहना चाहेंगे, Priya Singh मुखिया बन सकती है?
हाँ बिल्कुल एकदम बन रही है।
आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं?
एकदम बिल्कुल सपोर्ट कर रहे हैं।
आपका नाम क्या है?
मेरा नाम रोशन है।
रोशन, इसी गांव के रहने वाले हैं।
जी।
क्या लगता है पंचायती रुझान में तमाम प्रत्याशी खड़े हैं, Priya Singh उन लोगों पे भारी पड़ सकती है?
हाँ भारी पड़ ही रही है।
पड़ रही है, चुनाव निकालेंगे?
चुनाव निकल रहा है।
निकल रहा है। क्या आप इनके सपोर्ट में हैं, क्या लगता है आखिर ऐसा क्या है इन लोगों में कि आप इनके सपोर्ट में हैं?
इसमें कोई शक नहीं है। देखिए बढ़िया आदमी का सपोर्ट सब लोग करते हैं।
हम्म
मुझे इनमें इनका हर एक मन हर एक कारण बढ़िया लगा।
कार्य करने की हर शैली अच्छी लगती है आपको।
हाँ अच्छी लगती है कार्य करके शैली अच्छी लगती है इसलिए हम उनके सपोर्ट में हैं अभी तक।
चलिए, आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम रमेश चंद।
ये पीला गमछी कह लिए, शादी में से आ रहे हैं?
नहीं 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 सर।
कहाँ गाँव हुआ आपका?
मेरा मैं तो लखनऊ का रहने वाला हूँ।
अच्छा, लखनऊ का रहने, यहाँ कैसे आ गया?
मैं इनका गेस्ट हूँ।
अच्छा, गेस्ट हैं।
जी।
अच्छा ये बताइए, गेस्ट से भी कुछ सलाह लिया जाता है, कोई जरूर नहीं कि पंचायत के लोग ही सलाह दे। आप यहाँ पे आए हैं तो विकास जी का नेचर आपको कैसा लग रहा है?
मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा आज मैं चार दिन से यहाँ हूँ और इनकी प्रतिष्ठा गांव-गांव चल के देखी है।
हाँ हाँ, बहुत अच्छी।
बहुत अच्छी बहुत सारे लोगों ने इनकी प्रशंसा की है।
इस तरह के आदमी को मुखिया बनना चाहिए कि नहीं?
बिल्कुल सर हम तो कहते हैं भगवान इनको बहुत भारी मतों से विजय बनाए।
हाँ, वाह, बहुत सुंदर। आपका नाम क्या है?
हमारा नाम संजय संजय कुमार।
संजय जी, आपको क्या लगता है कि इस पंचायत की मुखिया यदि Priya Singh बनेगी तो विकास सिंह एक कुशल नेतृत्वकर्ता के रूप में उभर के सामने आएंगे?
हाँ जी सर।
तो आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं इनका?
काहे नहीं सपोर्ट करेंगे?
आप भी कहीं बाहर से आए हैं कि यहीं के हैं?
हम तो यहीं के हैं सर।
यहीं के हैं।
जी।
आप विकास सिंह को कितने दिन से जानते हैं?
जानते हैं तो पंद्रह बीस साल से इनको जानते हैं कि अपना सामाजिक कार्य में रहते हैं।
सामाजिक कार्य में रहते हैं, अच्छे व्यक्ति हैं, युवाओं का संगत अच्छा है इनका।
हाँ जी। हाँ हाँ।
हम्म आपका परिचय क्या हुआ?
मेरा नाम अमित कुमार सिंह हुआ।
अमित जी, आप यहीं के रहने वाले हैं, क्या लगता है?
जी जी जी। इसी पंचायत का रहने वाला हूँ सिरसिया का।
अच्छा, सिरसिया के रहने वाले हैं।
जी।
तो आप हमें ये बताइए कि क्या लगता है सिरसिया गांव में यदि चर्चाएं होती होगी, क्या लगता है अब की बार परिवर्तन की लहर है या पुराने प्रत्याशी को ही लोग मुखिया बना रहे हैं?
जी। ऐसे मैं आपसे कहना चाहूँगा, एक कविता बोल दूँ, होनहार वीरवान के होत चिकने पात, ठीक ना?
हम्म हम्म
तो जो पेड़ पौधा फरने फूलने वाला रहता है तो उसके तना ही बताते हैं कि ये पेड़ पौधा फरेगा।
हम्म हम्म
तो इसमें सोचने की बात नहीं है, प्रिया कुमारी मुखिया बन चुकी हैं।
बन चुकी है, विश्वास है?
जी, बन चुकी हैं बिल्कुल।
नहीं नहीं, सिरसिया गांव की स्थिति क्या है?
बिल मैं सिरसिया से हूँ,
हाँ, वही पूछ रहे हैं कि आप सिरसिया के रहने वाले हैं, गांव में चर्चाएं होती होगी, क्या लग रहा है इनकी चर्चा होती है?
तभी तो मैं बोला कि ये मुखिया बन चुकी हैं।
बन चुकी है, यानी कि आपका गांव सपोर्ट कर रहा है, फुल सपोर्ट कर रहा है।
जी। फुल फुल। मेरा गांव पहले भी किया था, थोड़ा चूक हुआ था।
अच्छा अच्छा, हमें आप ये बताइए अमित जी, आप विकास सिंह के सपोर्ट में क्यों हैं? बहुत सारे प्रत्याशी यहाँ खड़े हैं।
जी जी जी।
हम्म, कार्य देखकर।
इनका कार्य देखकर। जी, लमसम हम लोग इनको पंद्रह वर्ष से जान रहे हैं। ये सामाजिक कार्यकर्ता हैं। जहाँ भी कोई छठ हो या कोई भी पर्व हो, त्यौहार हो, बच्चों के साथ मिलजुल कर जो भी बच्चों को चाहिए वो उपलब्ध कराते हैं।
हम्म हम्म हम्म
हम लोग को कहना नहीं पड़ता है, ये खुद ही जाकर वहाँ हर एक जगह जहाँ भी पूजा, कोई भी पूजा स्थान हो या खेल का मैदान हो। अभी हाल फिलहाल में एक मैच हुआ था हम लोग के गांव में, बहुत अच्छा इनका सहयोग रहा था, बहुत ज़्यादा।
मैंने बढ़ चढ़ के सपोर्ट करते हैं। चलिए, बहुत सुंदर। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम आशुतोष सिंह है।
आशुतोष जी, क्या कहेंगे आप विकास जी को आ, कैसा, किस नज़र से आप देखते हैं, कैसे व्यक्ति हैं?
Ekauna panchayat के लिए विकास सिंह है तो Ekauna panchayat में विकास है। बस मैं Ekauna panchayat को सभी जनता से यही अपील करूँगा कि विकास सिंह को भारी से भारी मतों से विजय बनाएँ, बस।
तो ये तमाम युवा हैं और तमाम लोग एकजुट होकर यही बोल रहे हैं कि यदि Priya Singh इस पंचायत की मुखिया बनती है तो एक कुशल नेतृत्वकर्ता के रूप में निश्चित तौर से विकास सिंह उभर के सामने आएंगे और इस पंचायत को डिजिटल पंचायत बनाएंगे, हाईटेक पंचायत बनाएंगे ये लोग। और शुरू से ही विकास सिंह सामाजिक कार्यों में लगे रहते हैं, तमाम युवाओं को सपोर्ट है। और ये जितने भी लोग थे ये इसी गांव के आसपास के गांव के थे, कुछ बाहर से भी थे, लेकिन लोगों ने बताया कि विकास सिंह का बिहेव अच्छा है, ये किस तरह सामाजिक गतिविधियों को ये जगह देते हैं या जहां जाते हैं वहां लोग इनकी सराहना करते हैं और इनके विश्वास पात्र जितने भी लोग हैं सब लोग ये बता रहे हैं कि 15 साल 20 साल से हम जुड़े हैं, लेकिन इनका, इनका व्यवहार अच्छा है। ऐसे व्यक्ति यदि जनप्रतिनिधि बनता है, ऐसे व्यक्ति यदि मुखिया बनता है तो निश्चित तौर से इस पंचायत का भला होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह लगातार जनता की राय, जनता का मिजाज और समर्थकों के बारे में आप लोग को दिखाते रहेंगे हमारे चैनल पर। देखते रहिए SAMRIDHI NEWS CHANNEL। Thank.